नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Tiwari Academy में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कक्षा 10 यानी क्लास टेंथ के सामाजिक विज्ञान में भूगोल के अध्याय एक के विषय में। भूगोल का अध्याय एक जिसका शीर्षक है संसाधन एवं विकास। तो चलिए शुरू करते हैं इस अध्याय को और बढ़ते हैं इस वीडियो में आगे। दोस्तों, सबसे पहले इस पृष्ठ में हमसे कहा गया है कि क्या आप उन वस्तुओं का नाम बता सकते हैं जो गांव और शहरों में हमारे जीवन को आराम पहुंचाती हैं। ऐसी वस्तुओं की एक सूची तैयार करने के लिए हमसे कहा जा रहा है और इनकी बनाने में प्रयोग होने वाले पदार्थों का नाम भी, इनको बनाने में जो प्रयोग होते हैं पदार्थ, उनका नाम भी हमें यहाँ पर बताना है, है ना। दोस्तों, ऐसे बहुत सारी वस्तुएं हैं जो ग्रामीण जीवन यापन करने वाले लोग और शहरी जीवन बिताने वाले लोग दोनों को ही आराम पहुंचाती हैं। ऐसी कई अनेक वस्तुएं हैं और कई बार ये जो वस्तुएं हैं यह इस बात पे भी निर्भर करती है कि मौसम कौन सा चल रहा है। जैसे उदाहरण के लिए अगर गर्मी का मौसम है तो कूलर एक ऐसी वस्तु है जो आराम पहुंचाएगी, है ना। आप ये बात ना भूलें कि यह जो अध्याय है यह संसाधन एवं विकास पर आधारित अध्याय है। तो संसाधन क्या होते हैं यह हम भली भांति जानते हैं। पिछली कक्षाओं में हमने बखूबी इस चीज़ को जाना है कि संसाधन क्या है, है ना, और यह कितने प्रकार के होते हैं, इस पर भी हमने पिछले अध्यायों में विस्तार से चर्चा करी है पिछली कक्षाओं में। लेकिन फ़िलहाल अब हमें इसे कक्षा 10 के संदर्भ में देखना है, तो इस चीज़ को हम ध्यान में रखेंगे। बहरहाल ये जो प्रश्न है इसको हम अभी यहाँ पर छोड़ देते हैं क्योंकि ये बहुत ही सरल है। इसमें वस्तुओं के नाम बताने हैं केवल और उसके बाद में उनकी सूची तैयार करनी है, ठीक है ना। इस प्रश्न में जो एक सेक्शन आएगा जिसमें हमें यह बताना होगा कि इन वस्तुओं को जिनका हम नाम लिखेंगे उनको बनाने में जो प्रयोग होने वाले पदार्थ हैं उनके नाम हमें बताने पड़ेंगे, है ना। तो यहाँ पर आपको सर्च करने की आवश्यकता पड़ेगी, थोड़ा सा खोज करना पड़ेगा। फिलहाल हम चलते हैं पहले पैराग्राफ के ऊपर, इस पहले पृष्ठ के, जहाँ पर हमें बताया गया है कि हमारे पर्यावरण में उपलब्ध प्रत्येक वस्तु जो हमारी आवश्यकताओं को पूरा करने में प्रयुक्त की जा सकती है और जिसको बनाने के लिए प्रौद्योगिकी उपलब्ध है, जो आर्थिक रूप से संभाव्य और सांस्कृतिक रूप से मान्य है, एक संसाधन है। यहाँ पर हमें संसाधन की जो परिभाषा दी गई है, जो हमारे सामने यह परिभाषा है, यह हमें क्या बता रही है कि इस परिभाषा में आप देखेंगे कि तीन चीज़ें बहुत महत्वपूर्ण हैं जिस पर हमें ध्यान देना है। सबसे पहले क्या कि हमारी आवश्यकताओं को पूरा करने में प्रयुक्त की जा सकने वाली वस्तुओं का जिक्र यहाँ पर हो रहा है। दूसरी बात जो है वो क्या है कि उस वस्तु को बनाने के लिए प्रौद्योगिकी भी उपलब्ध है, ठीक है ना, यानी टेक्नोलॉजी की बात यहाँ पर की जा रही है। और तीसरी और सबसे महत्वपूर्ण बात जो है वो क्या है इस परिभाषा की, कि आर्थिक रूप से संभाव्य है और सांस्कृतिक रूप से मान्य भी है। समझ गए आप? तो हम उसे क्या कह रहे हैं, संसाधन कह रहे हैं। तो अब आपको यह परिभाषा पूरी तरह से याद हो गई है, है ना। अगर मैं आपसे पूछूं कि बताइए संसाधन क्या है, तो आपको इन तीनों बातों को ध्यान में रखते हुए अपनी परिभाषा को मेरे सामने प्रस्तुत करना होगा, ठीक है। यहीं अगर ऐसा प्रश्न आ जाता है आपकी परीक्षा में तो मुझे उम्मीद है कि आप एक अंक के प्रश्न के लिए इसका उत्तर देने में सक्षम हो गए हैं, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं और हमसे यहाँ बताया गया है कि हमारे पर्यावरण में उपलब्ध वस्तुओं, जो भी उपलब्ध वस्तुएं हैं, इनकी रूपांतरण प्रक्रिया प्रकृति, प्रौद्योगिकी और संस्थाओं के पारस्परिक क्रियात्मक संबंध में निहित है। इसका यह अर्थ है दोस्तों कि हमारा जो पर्यावरण है, जिसके विषय में हम जानते हैं, है ना, पर्यावरण की परिभाषा भी जो है अब थोड़ी सी व्यापक अर्थों में हमें समझने की आवश्यकता है। अब तक हम कहते थे कि पर्यावरण वह आवरण या घेरा है जो समस्त मानव समुदाय एवं सभी जीवधारियों को चारों ओर से घेरे हुए है। लेकिन व्यापक अर्थों में इसे कैसे देखेंगे हम कि पर्यावरण वह घेरा तो है जो मानव समुदाय और सभी जीवधारियों को चारों ओर से घेरे हुए है। इसके साथ में हमें यह भी जानना है कि यह पर्यावरण ही है जो हमारे द्वारा की जाने वाली प्रत्येक गतिविधि से न सिर्फ स्वयं प्रभावित होता है, बल्कि अपनी गतिविधियों द्वारा यह हमें भी प्रभावित करता है। मुझे उम्मीद है आपको यह परिभाषा समझ में आ गई होगी। और फिलहाल आप यहाँ देखें, यहाँ पर लिखा है कि पर्यावरण में उपलब्ध वस्तुएं, जितनी भी वस्तुएं हैं, उनके रूपांतरण की हमको आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि हमारी ज़रूरतें अलग-अलग हैं, है ना। और ये हम सब कुछ जो है नेचुरल रिसोर्सेज यानी प्राकृतिक संसाधन या नेचर प्रकृति से ही तो करते हैं। तो यहाँ पर यही बताया है कि रूपांतरण की जो प्रक्रिया है यह प्रकृति यानी नेचर, प्रौद्योगिकी यानी टेक्नोलॉजी, संस्थाओं के पारस्परिक क्रियात्मक संबंध में निहित है, यानी इसी में छुपी हुई है। दोस्तों, मानव प्रौद्योगिकी द्वारा प्रकृति के साथ क्रिया करते हैं, टेक्नोलॉजी के साथ में, नेचर के साथ में परस्पर जुड़े हुए हैं, क्रिया भी की जाती है और अपने आर्थिक विकास की गति को तेज करने के लिए संस्थाओं का निर्माण करते हैं। हमारी बात की जा रही है मानव जो है, मनुष्य जो है, वह टेक्नोलॉजी का उपयोग नेचर के साथ मिलके, प्रकृति के साथ मिलके क्यों कर रहा है? क्योंकि वो निरंतर अपने आर्थिक विकास के पथ की ओर अग्रसर है और वह अपने इस आर्थिक विकास की जो गति है उसको तेज भी करना चाह रहा है और इसीलिए वह विभिन्न तरह तरह की संस्थाओं का निर्माण कर रहा है, है ना। आगे हम अध्याय में इसे और विस्तार से समझेंगे।
दोस्तों, आगे हमसे कहा गया है कि क्या आप भी अन्य बहुत से लोगों की तरह संसाधनों को प्राकृतिक उपहार समझते हैं? तो यहाँ पर इसका उत्तर हमें यह दिया गया है कि ऐसा नहीं है। संसाधन जो है दोस्तों वो मानवीय क्रियाओं का परिणाम है। इसको यहाँ पर हमें समझने की आवश्यकता पड़ेगी कि प्रकृति ने जो हमें संसाधन दिए हैं वो ठीक है, उपलब्ध है, लेकिन उसको, उसका जो रूपांतरण है वह कैसे संभव हो पाया है? मानव प्रौद्योगिकी की सहायता से, ठीक है ना। तो हम कह सकते हैं कि संसाधन जो है वो मानवीय क्रियाओं का ही परिणाम है और मानव स्वयं संसाधनों का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, क्योंकि आप जानते हैं हमने मानव को भी संसाधन के रूप में पढ़ा है, है ना। दोस्तों, वे पर्यावरण में पाए जाने वाले पदार्थों को संसाधनों में परिवर्तित करते हैं। कौन? मानव, तथा उन्हें प्रयोग करते हैं। और इन संसाधनों का वर्गीकरण निम्न प्रकार से किया जा सकता है। यानी ये जो जितने भी संसाधन है ना, इनको हमने बांट दिया है वर्गों में, इनका वर्गीकरण कर दिया है और वो निम्न प्रकार है। कौन-कौन से समझते हैं। सबसे पहले हमारे सामने है उत्पत्ति के आधार पर, है ना। तो इसमें दो आ गए, एक जैव और एक अजैव, ठीक है। दूसरा है समाप्यता के आधार पर, यानी जो समाप्त हो जाएंगे, तो उसमें दो आ गए, एक नवीकरण और एक अनवीकरण, यानी जिनकी हम रिसाइकलिंग कर सकते हैं और जिनकी नहीं की जा सकती वो। तीसरा है स्वामित्व के आधार पर, है ना, कि मालिकाना हक देखेंगे हम, तो वो व्यक्तिगत भी हो सकता है, सामुदायिक भी हो सकता है और राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय भी हो सकता है। इसके बाद चौथा है, आप ये मत समझिएगा कि मैं आपको एक एक लाइन की बातें यहाँ पर बता दे रहा हूँ, शॉर्ट में कहानी ख़त्म हो रही है। दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, इस अध्याय में हम विस्तार से इन सब पर चर्चा करेंगे, तो आप उसके लिए निश्चिंत रहिएगा। ऐसा कभी नहीं होगा कि हम आगे बढ़ गए और जो पहले के टॉपिक हैं इस अध्याय के वो आपको समझ में नहीं आए। वीडियो के अंत तक पहुंचते हुए आपको ऐसा कोई टॉपिक नहीं रहेगा जो इस अध्याय का समझ में नहीं आया है, ठीक है ना। तो दोस्तों चौथा क्या है, विकास के आधार, स्तर के आधार पर, है ना, कि विकास कैसा हुआ, तो उसमें भी है एक संभावी, एक है विकसित भंडार और एक है संचित कोष। क्या आप इस चित्र को देख रहे हैं दोस्तों? जरूर देख रहे होंगे। आपकी स्क्रीन पर ये जो चित्र दिखाई दे रहा है, इस चित्र में एक त्रिभुज हमें दिखाया गया है, यह है मानव, और आप देख सकते हैं भौतिक पर्यावरण से, प्रौद्योगिकी से, संस्थाओं से परस्पर क्रियात्मक संबंध को यहाँ पर ये प्रदर्शित कर रहा है चित्र। प्रकृति, प्रौद्योगिक और संस्थाओं के मध्य का अंतर संबंध हमें बता रहा है।
ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अभी जो हमने बंटवारा देखा उसको हम इस चार्ट से समझने की कोशिश करते हैं। ये संसाधनों का वर्गीकरण है। सबसे पहले हमने संसाधनों को बांट लिया है प्राकृतिक और मानवीय में। अब अगर प्राकृतिक संसाधनों की बात करें तो इनको भी हमने दो हिस्सों में बांट दिया है। एक है नवीकरण, यानी जिनको रिसाइकल किया जा सकता है, एक है अनवीकरण। फिर नवीकरण की अगर हम बात करें तो इसमें भी दो हिस्से हैं। कौन-कौन से? सतत अथवा प्रवाह, जैसे कि पवन हो गया, जल हो गया। जैव में भी दो हिस्से हैं, एक है प्राकृतिक वनस्पति और एक है वन्य जीव। अनवीकरणीय की अगर आप बात करेंगे तो इसमें दो हैं, पुनः चक्रीय जिन्हें रिसाइकल किया जा सकता है, और एक है अचक्रीय जैसे कि जीवाश्म ईंधन। अब मानवीय में देख लेते हैं, एक है संरचनाएं एवं संस्थाएं और एक है मात्रा एवं गुणवत्ता। मुझे उम्मीद है आपको यह समझ में आया होगा संसाधनों का वर्गीकरण, और विस्तार से आगे समझते हैं। अब दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे संसाधनों के प्रकार के विषय में। सबसे पहले हमने देखे थे उत्पत्ति के आधार पर, है ना। इसमें हमने सबसे पहले देखा था जैव संसाधन को। तो इसे समझिएगा दोस्तों, इन संसाधनों की जो प्राप्ति है वो जीव मंडल से होती है। समझ रहे हैं ना आप, यहाँ पे जहाँ पर सभी जीव आपस में निवास करते हैं और इनमें जीवन व्याप्त है, यानी कि ये जीवित हैं। ठीक है, जैसे उदाहरण के तौर पर मनुष्य, वनस्पति जात, प्राणी जात, मत्स्य जीवन, पशुधन आदि, ये सभी की सभी जो है जैव संसाधन कहलाते हैं, क्योंकि इनकी प्राप्ति हमें कहाँ से होती है दोस्तों? जीव मंडल से होती है। इसके बाद में है अजैव संसाधन। अब अजैव संसाधन से क्या तात्पर्य है? यानी वे सारे संसाधन जो कि निर्जीव वस्तुओं से बने हैं, यानी जिनमें जीव नहीं है, जान नहीं है, जिन्हें अजैव कहा जाता है। उदाहरण के लिए जैसे चट्टानें और धातुएं। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है कि उत्पत्ति के आधार पर जो संसाधनों के प्रकार हैं उसको आप भलीभांति समझ गए हैं। एक है जैव और एक है अजैव। ठीक है ना। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं दोस्तों समाप्यता के आधार पर, है ना, यानी वो समाप्त होते हैं अथवा नहीं होते हैं। तो सबसे पहले है इसमें नवीकरण योग्य संसाधन। अब ये कौन से होते हैं, ध्यान से समझिएगा। मैं जानता हूं कि हमने पिछली कक्षाओं में इनके बारे में छोटे-छोटे इंट्रोडक्शन देखे हैं, लेकिन यहाँ पर भी हम इसको थोड़ा विस्तार से देखने का प्रयास कर रहे हैं। वो संसाधन है दोस्तों ये नवीकरण योग्य संसाधन जिन्हें भौतिक या रासायनिक या यांत्रिक प्रक्रियाओं द्वारा नवीकृत या पुनः उत्पन्न किया जा सकता है।
यहाँ पर व्याख्या भी की गई है कि भौतिक रूप से करें, रासायनिक रूप से करें या यांत्रिक प्रक्रियाओं से, किसी से भी अगर हम इन्हें नवीकृत कर रहे हैं, पुनः उत्पन्न कर रहे हैं, तो इन्हें नवीकरण योग्य अथवा पुनः पूर्ति योग्य संसाधन कहा जाता है। अब दोस्तों अगर बात हो रही है नवीकरण योग्य संसाधन की तो ये नाम भी आ सकते हैं, पुनः पूर्ति योग्य संसाधन, ये दोनों एक ही बात है, है ना। और मुझे उम्मीद है कि आप इसको समझ रहे हैं। यहाँ पर उदाहरण दिया हुआ है दोस्तों, सौर तथा पवन ऊर्जा, है ना, यानी कि सोलर एनर्जी और विंड एनर्जी। दोस्तों जल, वन और वन्य जीवन, यह सब भी इसी के तो उदाहरण हैं। इन संसाधनों को दोस्तों सतत अथवा प्रवाह संसाधनों में विभाजित किया गया है। मुझे उम्मीद है आपको बात समझ में आ रही होगी। इसके बाद में समाप्यता के आधार पर दोस्तों दूसरा प्रकार जो है वो है अनवीकरणीय योग्य संसाधन, अनवीकरण योग्य संसाधन। इसे भी समझते हैं दोस्तों, यह पहले वा-, वाले के विपरीत होने वाला है। इस, इन संसाधनों का जो विकास है एक लंबे भूवैज्ञानिक अंतराल में होता है। क्या आपको याद है कि हमने कक्षा 8 में भी इस तरह के विषय पढ़े थे, आ, मतलब यह अध्याय को पढ़ा था एक जिसमें हमने खनिजों के बारे में पढ़ा था, है ना, पिछली कक्षाओं को अगर आप याद रखें तो। तो खनिज के बारे में हम क्या जानते हैं कि खनिज जो है या जीवाश्म ईंधन जो है वो इसी प्रकार के संसाधनों के उदाहरण हैं। हम जानते हैं कि पेट्रोलियम का निर्माण जो है वो किस प्रकार की परिस्थितियों में हुआ। भूमि के गर्भ में उच्च दाब उच्च ताप की उपस्थिति की वजह से हजारों वर्षों का समय लगा, तब कहीं जाकर के इन संसाधनों का विकास एक लंबे भूवैज्ञानिक अंतराल में हुआ। और दोस्तों इनके बनने में हजारों नहीं लाखों वर्ष लग जाते हैं। और इनमें से कुछ संसाधन ऐसे हैं जैसे कि धातुएं, ये पुनः चक्रीय हैं, और कुछ संसाधन जैसे कि जीवाश्म ईंधन हो गया, ये अचक्रीय है, एक बार के प्रयोग के साथ ही ख़त्म हो जाते हैं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको समाप्यता के आधार पर किया गया संसाधनों का वर्गीकरण भी स्पष्ट रूप से समझ में आ गया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं स्वामित्व के आधार पर संसाधनों के वर्गीकरण की। दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में इतने डिटेल में ये सब चीज़ें इसीलिए बता रहा हूँ ताकि एक बार यह वीडियो देखने के बाद में आप सीधे रिवीजन की ओर जुट जाएं, और मैं चाहता हूँ कि आपका परीक्षा परिणाम बहुत ही अच्छा हो। यह वीडियो को देखने के बाद निसंदेह यह होगा भी। अब हम बात करेंगे व्यक्तिगत संसाधन की। दोस्तों संसाधन निजी व्यक्तियों के स्वामित्व में भी होते हैं, है ना। जैसे मान लीजिए कोई कुर्सी आपने खरीदी है बाजार से, अब उस पर आप स्वयं बैठते हैं तो वो कुर्सी पर आपका निजी अधिकार है, निजी स्वामित्व है। दोस्तों बहुत से किसानों के पास सरकार द्वारा आवंटित भूमि होती है, जिसके बदले में वे सरकार को लगान चुकाते हैं। ठीक है दोस्तों, गांव में बहुत से लोग ऐसे हैं जो भूमि के स्वामी भी होते हैं, जिनकी स्वयं की भूमि होती है, और बहुत से लोग आपने ऐसे भी देखे हैं जो कि भूमिहीन हैं, जिनके पास अपनी स्वयं की ज़मीन या भूमि नहीं है। दोस्तों, अगर हम बात करें गांव के विपरीत शहरों की, तो शहरों में लोग भूखंड, घरों व अन्य जायदाद के मालिक होते हैं। दोस्तों, बाग, चारागाह, तालाब और कुओं का जल आदि संसाधनों के निजी स्वामित्व के कुछ उदाहरण हैं। कौन-कौन से? बाग हो गया, चारागाह हो गया, कुएं हो गए, तालाब हो गए आदि। दोस्तों, अपने परिवार के संसाधनों की एक सूची आप यदि तैयार कर पाएँ तो बहुत बेहतर होगा, आप ज़रूर करके देखिएगा। और अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं निजी के बाद सामुदायिक स्वामित्व वाले संसाधनों पर। दोस्तों, ये संसाधन क्या होते हैं? ये संसाधन समुदाय के सभी सदस्यों को उपलब्ध होने वाले संसाधन कहलाते हैं। गांव की शामिलात भूमि, शामिलात भूमि का मतलब होता है दोस्तों शमशान भूमि, तालाब के लिए या जो चारण के लिए उपयोग में लाई जाती है वो सबको हम कहते हैं, है ना। नाम याद रखिएगा, शामिलात भूमि। दोस्तों, और नगरीय क्षेत्रों के सार्वजनिक पार्क, पिकनिक स्थल और खेल के मैदान वहाँ रहने वाले सभी लोगों के लिए उपलब्ध हैं। इसके पश्चात अब हम बात करेंगे राष्ट्रीय संसाधन की, है ना। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए सामुदायिक स्वामित्व वाले संसाधन कौन से हैं, है ना। श्मशान का उपयोग सभी कर सकते हैं, चारण भूमि का उपयोग सभी के लिए है, तालाब सबके लिए है, है ना। तो जो सभी के लिए समुदाय जब उपयोग कर रहा है तो सामुदायिक स्वामित्व वाले संसाधन कहलाएंगे। अब बात करते हैं राष्ट्रीय संसाधन की। जैसा कि नाम से स्पष्ट है, जो राष्ट्र उपयोग कर रहा है। जैसे तकनीकी तौर पर देश में पाए जाने वाले सारे संसाधन राष्ट्रीय कहलाते हैं। दोस्तों, देश की सरकार को कानूनी अधिकार है कि वह व्यक्तिगत संसाधनों को भी आम जनता के हित में अधिग्रहित कर सकती है। आप समझ गए क्या अधिकार है देश की सरकार को कि जो निजी संसाधन है यानी व्यक्तिगत संसाधन है उसको भी वह आम जनता के हित में अधिग्रहित कर सकती है। हमने देखा है दोस्तों कि सड़कें हो गई, नहरें हैं, रेल लाइनें हैं, व्यक्तिगत स्वामित्व वाले खेतों में बनी हुई है, है ना। दोस्तों, शहरी विकास प्राधिकरणों को सरकार ने भूमि अधिग्रहण का अधिकार दिया हुआ है। सारे खनिज पदार्थ, जल संसाधन, वन, वन्य जीव, राजनीतिक सीमाओं के अंदर सारी भूमि और 12 समुद्री मील लगभग 22.2 किलोमीटर तक महासागरीय क्षेत्र, भूभागीय समुद्र जिसे कहा जाता है, वह सब इसमें पाए जाने वाले संसाधन राष्ट्र की ही तो संपदा है। इस पूरे पैराग्राफ में आपको बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है यहाँ से यहाँ तक के क्या लिखा हुआ है ध्यान से समझिए कि जितने भी दोस्तों खनिज पदार्थ हैं, जैसे कि जल संसाधन हो गए, है ना, ये भी इसमें आ जाएंगे, और वन्य वन्य जीवन भी, तो ये सभी की सभी राजनीतिक सीमाओं के अंदर जितनी भी भूमि है। और अगर यही नहीं, समुद्री तल की भी बात करें तो 12 समुद्री मील यानी लगभग 22.2 किलोमीटर, और यहाँ से महासागरीय क्षेत्र जिसे भूभागीय समुद्र कहा जाता है, वे सब इसमें पाए जाने वाले जितने भी संसाधन हैं किसकी संपदा है? राष्ट्र की संपदा है, जो राष्ट्रीय संसाधन के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, मुझे उम्मीद है आपको ये समझ में आ रहा होगा। अब हम बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय संसाधन की। दोस्तों, कुछ अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं संसाधनों को नियंत्रित करती हैं, है ना, अपने नियंत्रण में रखती हैं। तटरेखा से 200 समुद्री मील की दूरी अपवर्जक आर्थिक क्षेत्र से परे खुले महासागरीय संसाधनों पर किसी देश का अधिकार नहीं है। अगर आपसे पूछा जाए कि आप बताइए कि वो कौन से संसाधन हैं जिस पर किसी भी देश का अधिकार नहीं है, तब आप जवाब देंगे कि तटरेखा से 200 समुद्री मील की जो दूरी है उससे परे यानी उसके बाद जो खुले महासागरीय संसाधन है ना, उस पर किसी भी देश का अधिकार अब तक के नहीं है। और इन संसाधनों को अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं की सहमति के बिना उपयोग भी नहीं किया जा सकता। ऐसा नहीं है कि किसी का अधिकार नहीं है तो चलिए उपयोग कर लेते हैं, इसमें सहमति किसकी चाहिए? अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं की। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आपको ये बात समझ में आई। और अब इससे पहले कि हम विकास के स्तर के आधार पर संसाधनों के वर्गीकरण को समझें, उससे पहले हम इस जानकारी को समझेंगे जो है क्या आप जानते हैं। क्या आप जानते हैं कि भारत के पास अपवर्जक आर्थिक क्षेत्र से दूर हिंद महासागर की तलहटी से मैंगनीज ग्रंथियों का खनन करने का अधिकार है? कुछ अन्य अंतर्राष्ट्रीय संसाधनों की पहचान करने के लिए कहा जा रहा है। हमें यह बताया गया है कि भारत के पास में जो ये अपवर्जक आर्थिक क्षेत्र की अभी हमने बात की थी ना, उससे दूर हिंद महासागर की एक तलहटी है, वहाँ से उसके पास में अधिकार है भारत के पास में कि वो मैंगनीज ग्रंथियों का खनन कर सकता है। ठीक है, ओके। अब हम समझेंगे विकास के स्तर के आधार पर संसाधनों का वर्गीकरण। तो सबसे पहले हम बात करते हैं संभावी संसाधन की। दोस्तों, ये वे संसाधन हैं जो किसी प्रदेश में विद्यमान होते हैं, ठीक है, लेकिन इनका उपयोग नहीं किया गया है। अब आप सोचेंगे कि ऐसा क्यों है, तो इसको हम एक उदाहरण से समझते हैं। दोस्तों, भारत के पश्चिमी भाग, विशेष रूप से राजस्थान और गुजरात में पवन और सौर ऊर्जा संसाधनों की अपार संभावना है, लेकिन इनका सही ढंग से अभी तक विकास नहीं हुआ है। यह इसका सबसे अच्छा उदाहरण है। मुझे उम्मीद है आप समझ गए होंगे।
अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं विकसित संसाधनों की, यानी कि वे संसाधन जिनका सर्वेक्षण किया जा चुका है और उनके उपयोग की गुणवत्ता और मात्रा निर्धारित की जा चुकी है। यानी सर्वेक्षण भी कर लिया है और उनके उपयोग की जो गुणवत्ताएं हैं उसकी जो मात्रा है, क्वांटिटी है, उसको भी निर्धारित कर लिया गया है। दोस्तों, विकसित संसाधन यही कहलाते हैं। संसाधनों का विकास प्रौद्योगिकी यानी टेक्नोलॉजी और उनकी संभाव्यता के स्तर पर ही निर्भर करता है। अब हम बात करेंगे भंडार की, है ना। तो दोस्तों, पर्यावरण में हम जानते हैं कि बहुत सारे पदार्थ उपलब्ध हैं, कौन से? जो मानव की आवश्यकताओं की पूर्ति कर सकते हैं, लेकिन ये जो अभी हमारे पास में उपयुक्त प्रौद्योगिकी है उसका अभाव है, है ना, टेक्नोलॉजी नहीं है इतनी ज़्यादा विकसित, तो उसकी पहुंच से वो बाहर हो गए हैं और ये अभी भंडार में शामिल है। इसमें भी हम उदाहरण के लिए देख सकते हैं, जैसे जल दो गैसों हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का यौगिक है। हम जानते हैं कि हाइड्रोजन ऊर्जा का मुख्य स्रोत बन सकता है, लेकिन इस उद्देश्य से इसका प्रयोग करने के लिए अभी हमारे पास में उन्नत तकनीकी यानी टेक्नोलॉजी का नॉलेज नहीं है। ठीक है, मुझे उम्मीद है आप भंडार से भी अच्छी तरह से परिचित हो चुके हैं, है ना। अब हम बात करते हैं दोस्तों संचित कोष की। ठीक है, तो इसमें हमें यह बताया गया है कि यह संसाधन भंडार का ही एक हिस्सा है। जैसे अभी हमने ऊपर भंडार पढ़ा तो ये उसी का हिस्सा है। इन्हें उपलब्ध तकनीकी ज्ञान की सहायता से प्रयोग में लाया जा सकता है, लेकिन दोस्तों इनका उपयोग अभी आरंभ नहीं हुआ है। तो कब होगा दोस्तों? इनका उपयोग भविष्य में आवश्यकता पूर्ति के लिए किया जा सकता है, संभावना है। नदियों के जल को विद्युत पैदा करने में प्रयुक्त किया जा सकता है, लेकिन प्रेजेंट समय में यानी वर्तमान में इसका उपयोग दोस्तों सीमित पैमाने पर ही हो रहा है, है ना। और इसी प्रकार से दोस्तों बांधों में जल, वन आदि संचित कोष हैं जिनका उपयोग भविष्य में किया जा सकता है। मुझे उम्मीद है आपको यह बात समझ में आई होगी। अब हम बात करते हैं दोस्तों संसाधनों के विकास के ऊपर। दोस्तों संसाधन से हम सभी परिचित हैं और जिस प्रकार संसाधन मनुष्य के जीवन यापन के लिए अति आवश्यक है, उसी प्रकार जीवन की गुणवत्ता बनाए रखने के लिए भी यह बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, है ना दोस्तों। ऐसा विश्वास किया जाता था कि संसाधन प्रकृति की देन है और परिणाम स्वरूप मानव ने इनका अंधाधुंध उपयोग किया, जिससे ये कुछ समस्याएं हैं जो पैदा हो गई हैं। इन समस्याओं को मैं आपके सामने पढ़ूंगा, पूरी एकाग्रता के साथ ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। पहली, कुछ व्यक्तियों के लालचवश संसाधनों का ह्रास हो गया। व्यक्तियों का लालच ही कारण बना संसाधनों के नुकसान की, और का लालच की, नहीं और चाहिए, और करना है, ये सब चीज़ें। दोस्तों दूसरा है, संसाधन समाज के कुछ ही लोगों के हाथ में आ गए हैं, जिससे समाज दो हिस्सों, संसाधन संपन्न एवं संसाधनहीन अर्थात अमीर और गरीब में बंट गया। ये बात बिल्कुल सही है दोस्तों। क्या आप जानते हैं कि पूरे देश में, पूरे विश्व में 10% लोग ऐसे हैं जिनके पास 90% संसाधन है और 90% लोग ऐसे हैं जिनके पास में लगभग 10% संसाधन है। आप सोचिए कि ये अमीर और गरीब के बीच की खाई कितनी ज़्यादा बड़ी है और गहरी है। ठीक है, मुझे उम्मीद है आपको ये बात समझ में आ गई है। इसके बाद में यह बिंदु और है कि संसाधनों के अंधाधुंध शोषण से वैश्विक पारिस्थितिकी संकट पैदा हो गया है, जैसे भूमंडलीय तापन, ओजोन परत अवक्षय, पर्यावरण प्रदूषण और भूमि निम्नीकरण आदि। दोस्तों, हम सभी प्रकार के संसाधनों का अंधाधुंध शोषण भी कर रहे हैं। जैसे आप जानते हैं कि हम रासायनिक खादों का, उर्वरकों का अंधाधुंध प्रयोग कर रहे हैं, जिससे कि अगर हम मिट्टी की बात करें तो उसकी उर्वरता धीरे धीरे ख़त्म होती चली जा रही है। पर्यावरण प्रदूषण फैलने के लिए कई सारी फैक्ट्री मिलों से निकलने वाला धुआं और हमने बहुत सारे कारण पढ़े हैं, मुझे आपको अतिरिक्त बताने की आवश्यकता नहीं है, आप समझदार हैं, इशारा काफ़ी है। और ओजोन परत का अवक्षय हो रहा है, दिन प्रतिदिन बढ़ता एसी, एयर कंडीशनर्स और रेफ्रिजरेटर का यूज़ क्या कर रहा है, क्लोरोफ्लोरो कार्बन गैस को रिलीज़ करता है, जिसकी वजह से ओजोन परत अवक्षय हो रहा है। यह भी आप भली भांति समझते हैं। भूमंडलीय तापन क्या है, यानी ग्लोबल वार्मिंग, इसके बारे में भी आपको जानकारी है, तो आप समझ सकते हैं कि ये जो संसाधनों का अंधाधुंध शोषण है, इसी से वैश्विक पारिस्थितिकी संकट पैदा हो गया है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और इसके बाद हमारे सामने लिखा हुआ है कि मानव जीवन की गुणवत्ता और विश्व शांति बनाए रखने के लिए संसाधनों का समाज में, है ना, न्याय संगत बंटवारा आवश्यक हो गया है। अब आवश्यकता आ गई है दोस्तों कि हम संसाधनों का न्याय संगत बंटवारा करें। यदि कुछ ही व्यक्तियों तथा देशों द्वारा संसाधनों का वर्तमान दोहन जारी रहता है तो हमारी पृथ्वी का भविष्य खतरे में पड़ सकता है। आप जानते हैं ना दोस्तों कि कई बार हमारी लापरवाही से संसाधन ह्रास हो जाता है, है ना। और इसी तरह से अगर हम अति करते रहे संसाधनों के दोहन में तो हो सकता है कि पृथ्वी का भविष्य बहुत जल्द खतरे में पड़ जाए। तो दोस्तों, इसीलिए हर तरह के जीवन का अस्तित्व बनाए रखना बहुत ज़रूरी है और ऐसा करने के लिए संसाधनों के उपयोग की योजना बनाना, एक प्लान तैयार करना बहुत आवश्यक है। सतत अस्तित्व सही अर्थ में सतत पोषणीय विकास का ही एक हिस्सा है। समझते हैं सतत पोषणीय विकास के संबंध में क्या जानकारी दी है। दोस्तों, सतत पोषणीय आर्थिक विकास का मतलब होता है कि विकास पर्यावरण को बिना नुकसान पहुंचाए हो और वर्तमान विकास की प्रक्रिया भविष्य की पीढ़ियों की आवश्यकता की अवहेलना न करे। इसे कहा जाता है सतत पोषणीय विकास। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये बात समझ में आ गई होगी।
अब देखिए, ये जानकारी है रियो डी जेनेरो पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे। दोस्तों, जून उन्नीस सौ बानवे का समय था जब सौ से भी अधिक राष्ट्र अध्यक्ष ब्राजील के शहर रियो डी जेनेरो में प्रथम यानी पहली अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी सम्मेलन में एकत्रित हुए थे। सम्मेलन का आयोजन विश्व स्तर पर उभरते पर्यावरण संरक्षण और सामाजिक आर्थिक विकास की समस्याओं का हल ढूंढने के लिए किया गया था। और मैं आपको बता दूं दोस्तों कि इस सम्मेलन में एकत्रित जो नेता हुए थे उन नेताओं ने भूमंडलीय जलवायु परिवर्तन और जैविक विविधता पर एक घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किया। दोस्तों, रियो सम्मेलन में भूमंडलीय वन सिद्धांतों यानी फॉरेस्ट प्रिंसिपल्स पर सहमति जताई और 21वीं शताब्दी में सतत पोषणीय विकास के लिए एजेंडा 21 को स्वीकृति प्रदान की। अब हमारे लिए समझना बहुत ज़रूरी है कि ये एजेंडा 21 से तात्पर्य क्या है। तो मैं आपको बता दूं कि यह एक घोषणा है दोस्तों, जिसे उन्नीस सौ बानवे में ब्राज़ील के शहर रियो डी जेनेरो में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण और विकास सम्मेलन UNCED के तत्वाधान में राष्ट्र अध्यक्षों द्वारा स्वीकृत किया गया था। अब इसका उद्देश्य क्या था दोस्तों एजेंडा 21 का, कि भूमंडलीय सतत पोषणीय विकास हासिल करना है। और दोस्तों, यह एक कार्यसूची है जिसका उद्देश्य समान हितों, परस्पर पारस्परिक आवश्यकताओं एवं सम्मिलित जिम्मेदारियों के अनुसार विश्व सहयोग के द्वारा पर्यावरणीय क्षति, गरीबी और रोगों से निपटना है, है ना। मुझे उम्मीद है कि आप समझ पा रहे हैं, है ना, यह पर्यावरण संरक्षण से किस तरह से संबद्ध है, जुड़ा हुआ है। दोस्तों, एजेंडा 21 का मुख्य उद्देश्य यह है कि प्रत्येक स्थानीय निकाय अपना स्थानीय एजेंडा 21 तैयार करे। ठीक है, क्या मुख्य उद्देश्य है कि प्रत्येक स्थानीय निकाय अपना स्थानीय एजेंडा 21 तैयार करे। मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ रहा है। अब हम समझेंगे दोस्तों संसाधन विकास को पढ़ने के बाद में संसाधन नियोजन। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, संसाधनों के विवेकपूर्ण उपयोग के लिए नियोजन एक सर्वमान्य रणनीति है जो सभी जगह पर मान्य है। ठीक है ना, कि भाई संसाधनों का अगर उपयोग करना है तो क्यों ना इसे विवेकपूर्ण तरीके से उपयोग किया जाए। जितनी आवश्यकता कम से कम संसाधनों की है, मतलब उपयोग में हो सकती है, उतना ही उसको उपयोग किया जाए ताकि आने वाली पीढ़ी के लिए यह बचा रहे। दोस्तों, इसीलिए हमारे देश भारत जैसे देश में जहां संसाधनों की जो उपलब्धता है ना, उसमें बहुत सारी विविधताएं पाई गई है, यानी कि डाइवर्सिटीज़ हैं, अलग-अलग प्रकार के संसाधन उपलब्ध है हमारे पास में, और यह और भी महत्वपूर्ण है।
दोस्तों, यहाँ पर ऐसे प्रदेश भी हैं जहाँ एक तरह के संसाधनों की प्रचुरता है, लेकिन वहीं पे दूसरे तरह के संसाधनों की कमी भी है। हम इस बात से कोई नकार नहीं सकते, है ना। दोस्तों, कुछ ऐसे प्रदेश भी है जो संसाधनों की जो उपलब्धता है उसके संदर्भ में आत्मनिर्भर है, यानी इंडिपेंडेंट है, और लेकिन कुछ ऐसे प्रदेश भी है जहां पर महत्वपूर्ण संसाधनों की बहुत ज़्यादा कमी है। जैसे अगर हम उदाहरण की बात करें तो नाम आएगा झारखंड का, मध्य प्रदेश का और छत्तीसगढ़ का। ये ऐसे प्रांत हैं जिनमें खनिजों और कोयले के बहुत सारे प्रचुर भंडार हैं, और अरुणाचल प्रदेश में जल संसाधन प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं, लेकिन मूल विकास की यहाँ पर कमी पाई जाती है, कमी है। दोस्तों, राजस्थान में अगर हम बात करें, पवन और सौर ऊर्जा संसाधनों की बहुत आयात है, लेकिन जल संसाधनों की यहाँ पर कमी देखने को मिलती है। वहीं पे अगर हम बात करें लद्दाख की, तो लद्दाख का जो शीत मरुस्थल देश के अन्य भागों में अलग-अलग अलग थलग पड़ता है। यह प्रदेश सांस्कृतिक विरासत का धनी है, लेकिन परंतु यहाँ जल, आधारभूत अवसंरचना तथा कुछ महत्वपूर्ण खनिजों की कमी है। इसीलिए राष्ट्रीय, प्रांतीय, प्रादेशिक और स्थानीय स्तर पर संतुलित संसाधन नियोजन की आवश्यकता है। आपने देखा होगा कि हमने एक ही पैराग्राफ में कई सारे उदाहरण देखे और हम अपने हर तथ्य के लिए उदाहरणों को पढ़ते हैं। दोस्तों, यह उदाहरण ही है और ये उदाहरणों की विविधता ही है जो हमें दो टॉपिकों के बीच में अंतर को स्पष्ट कराती है और हमें उन्हें लंबे समय तक याद रखने में न सिर्फ मदद करती है बल्कि हमें उनका व्यवहारिक ज्ञान भी प्रदान करती है। इसलिए उदाहरण पढ़ना अत्यंत आवश्यक है, आप ऐसा समझिए। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों, और आगे बढ़ते हुए पढ़ते हैं भारत में संसाधन नियोजन। दोस्तों याद रखिएगा, संसाधन नियोजन एक जटिल प्रक्रिया है, ठीक है ना। इसमें निम्नलिखित सोपान हैं। कौन-कौन से? देश के विभिन्न प्रदेशों में संसाधनों की पहचान करना और उनकी तालिका बनाना। इस कार्य में क्षेत्रीय सर्वेक्षण, मानचित्र बनाना और संसाधनों का गुणात्मक एवं मात्रात्मक अनुमान लगाना और मापन करना, ठीक है। यह पहला जो पॉइंट है इसको मैं आपको ध्यान से इसलिए समझा दे रहा हूँ ताकि आप याद रखें कि आपको पूरी एकाग्रता के साथ इस अध्याय को समझना है, है ना। क्या कहा जा रहा है कि जो देश के अलग-अलग प्रदेश हैं यहाँ पर संसाधनों की पहचान करना है और पहचान करने के बाद में उनकी तालिका भी बनाना है। और ये जो कार्य है दोस्तों ये किया जाएगा क्षेत्रीय सर्वेक्षण को संपन्न करने के बाद, मानचित्र बनाने के पश्चात, और संसाधनों का अनुमान लगाना है, वो भी कैसा, गुणात्मक भी और मात्रात्मक भी, और उसके बाद में उसका मापन करना। समझ गए आप? ये सिर्फ एक था, क था, है ना, नियोजन के लिए। ख, दूसरी प्रक्रिया क्या है जो इसी में जुड़ी हुई है, संसाधन विकास योजनाएं जितनी भी है ना, जो संसाधनों के विकास से संबंधित है, उन्हें लागू करने के लिए जो ज़रूरी टेक्नोलॉजी है, जो उपयुक्त प्रौद्योगिकी है, कौशल है यानी स्किल है, और संस्थागत नियोजन जो है, ढांचा यानी फ्रेमवर्क, उसको तैयार करना।
तीसरा क्या है? संसाधन विकास योजनाओं और राष्ट्रीय विकास योजना में समन्वय स्थापित करना। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको भारत में संसाधन नियोजन क्या है ये समझ में आया होगा। ठीक है दोस्तों, स्वाधीनता स्वाधीनता के बाद भारत में संसाधन नियोजन के उद्देश्य की पूर्ति के लिए पहली पंचवर्षीय योजना यानी प्रथम पंचवर्षीय योजना से ही प्रयास शुरू किए गए थे। ठीक है दोस्तों, किसी क्षेत्र के विकास के लिए संसाधनों की उपलब्धता एक आवश्यक शर्त है, बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन प्रौद्योगिकी और संस्थाओं में तदनुरूपी परिवर्तनों के अभाव में मात्र संसाधनों की उपलब्धता से ही विकास संभव नहीं है, है ना। उनका रूपांतरण भी जरूरी है, है ना। देश में बहुत से क्षेत्र ऐसे हैं दोस्तों जो संसाधन समृद्ध तो हैं, लेकिन इसके बाद भी आर्थिक रूप से पिछड़े प्रदेशों की गिनती में आ, आगे आते हैं। दोस्तों, इसके विपरीत अगर हम देखें तो ऐसे प्रदेश भी हैं जहां पर संसाधनों की कमी होते हुए भी वो आर्थिक रूप से विकसित हैं। ठीक है, मुझे उम्मीद है आपको बात समझ में आ गई होगी। अब उपनिवेशन का जो इतिहास है दोस्तों, वो हमें ये बताता है कि उपनिवेशों में संसाधन संपन्न प्रदेश विदेशी आक्रमणकारियों के लिए मुख्य आकर्षण रहे हैं। वो यहाँ पर आए ही इसीलिए थे, है ना। और दोस्तों, उपनिवेशकारी देशों ने बेहतर प्रौद्योगिकी के सहारे क्या किया, उपनिवेशों के संसाधनों का शोषण किया, ये हम भलीभांति जानते हैं, तथा उन पर अपना आधिपत्य यानी अपना अधिकार भी स्थापित किया। इसीलिए दोस्तों, संसाधन किसी प्रदेश के विकास में तभी योगदान दे सकते हैं कब, जब वहाँ पर उपयुक्त प्रौद्योगिकी विकास और संस्थागत परिवर्तन किए जाएं। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि उपनिवेशन के ना विभिन्न चरणों में भारत ने इन सब का अनुभव किया है, एक्सपीरियंस किया है। मैं आपको बता दूं, और इसीलिए इसी अनुभव की वजह से भारत में जो विकास है वो सामान्य रूप से संसाधन विकास लोगों के मुख्यतः संसाधनों की उपलब्धता पर ही आधारित नहीं था, बल्कि इसमें प्रौद्योगिकी, मानव संसाधन की गुणवत्ता और ऐतिहासिक अनुभव का भी क्या रहा है, योगदान रहा है, है ना। दोस्तों, अब हम बात करेंगे संसाधनों के संरक्षण की। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य है। जब हमने नियोजन पढ़ लिया है विकास के बाद, तो अब संरक्षण भी पढ़ लेते हैं। दोस्तों, संसाधन किसी भी तरह के विकास में एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, क्योंकि वो हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति ही नहीं करते, बल्कि आवश्यकताओं की पूर्ति भविष्य में किस प्रकार से की जा सकती है इन संसाधनों की उपलब्धता के माध्यम से, इसकी ओर भी हमें दिशा निर्देश देते हैं, हमें बताते हैं, है ना। लेकिन दोस्तों, संसाधन का विवेकहीन उपभोग करना बिना विवेक के, है ना, और अति उपयोग करना, इसी के कारण कई सामाजिक और आर्थिक पर्यावरणीय समस्याएं पैदा हो सकती हैं। हमें ये समझने की आवश्यकता है कि पर्यावरण और हम एक दूसरे से परस्पर जुड़े हुए हैं। यदि दोनों में से किसी एक को भी कोई खतरा हुआ तो दूसरा अपने आप समाप्ति की ओर बढ़ने लगेगा, ठीक है ना। दोस्तों, इन समस्याओं से बचाव के लिए अलग-अलग स्तरों पर संसाधन का संरक्षण बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है और इसमें कोई डाउट, कोई संदेह नहीं है। दोस्तों, भूतकाल से यानी इतिहास से ही संसाधनों का संरक्षण बहुत से नेताओं और चिंतकों के लिए हमेशा चिंता का विषय रहा है। अब उदाहरण के तौर पर देख लीजिए कि गांधी जी ने संसाधनों के संरक्षण पर अपनी चिंता इन शब्दों में व्यक्त की है। हमारे पास हर व्यक्ति की आवश्यकता पूर्ति के लिए बहुत कुछ है, लेकिन किसी के लालच की संतुष्टि के लिए नहीं। अर्थात हमारे पास पेट भरने के लिए बहुत है, लेकिन पेटी भरने के लिए नहीं है। दोस्तों, उनके अनुसार विश्व स्तर पर संसाधन ह्रास के लिए लालची और स्वार्थी व्यक्ति तथा आधुनिक प्रौद्योगिकी की शोषणात्मक प्रवृत्ति ही जिम्मेदार है, ठीक है ना। बहुत बड़ी बात है, गहरी बात है, अगर आप समझ पा रहे हैं तो। और वे अत्यधिक उत्पादन के विरुद्ध थे दोस्तों, उसके स्थान पर वो अधिक बड़े जन समुदाय द्वारा उत्पादन के पक्षधर थे। इसका मतलब क्या था दोस्तों कि गांधी जी ने जो मूल बात थी, जो जड़ थी, उस चीज़ को समझा। उन्होंने कहा कि अधिक उत्पादन की ज़रूरत नहीं है, सब लोग अपना अपना उत्पादन में स्वयं जुट जाएं, अधिक संख्या उत्पादन करें, ये बेहतर है बजाय इसके कि अधिक उत्पादन कम लोगों के द्वारा किया जाए, ठीक है दोस्तों। इसके बाद ये जानकारी जो दी हुई है इसे मैं आपके सामने पढ़ना चाहूँगा, बहुत ध्यान से सुनिएगा, शब्दशः पढ़ूंगा क्योंकि, और अगर मुझे ऐसा लगा कुछ समझाना है तो समझाऊंगा भी। दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर व्यवस्थित तरीके से संसाधन संरक्षण की वकालत 1968 में क्लब ऑफ रोम ने की थी। याद रखिएगा, 1968 में क्लब ऑफ रोम ने क्या करी, संसाधन संरक्षण की पूरे व्यवस्थित तरीके से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वकालत की। इसी के पश्चात दोस्तों 1974 का समय आया जब शुम, शुमेसर ने अपनी पुस्तक स्मॉल इज़ ब्यूटीफुल में इस विषय पर गांधी जी के दर्शन की एक बार फिर से पुनरावृत्ति पुनरावृत्ति की। फिर उन्नीस सौ सत्तासी में ब्रुंडटलैंड आयोग रिपोर्ट द्वारा वैश्विक स्तर पर संसाधन संरक्षण में मूलाधार योगदान किया गया और इस रिपोर्ट ने सतत पोषणीय विकास यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट की संकल्पना प्रस्तुत की। और मैं आपको बता दूं, संसाधन जो हैं संरक्षण की वकालत की। यह रिपोर्ट बाद में हमारा साझा भविष्य, अवर कॉमन फ्यूचर शीर्षक से पुस्तक के रूप में प्रकाशित भी हुई। दोस्तों, इस संदर्भ में एक और महत्वपूर्ण योगदान रियो डी जेनेरो ब्राज़ील में उन्नीस सौ बानवे में आयोजित पृथ्वी सम्मेलन द्वारा किया गया। अब हम बात करते हैं भू संसाधन की। दोस्तों, भू संसाधन हम भूमि पर रहते हैं और इसी पर अनेकों आर्थिक क्रियाकलाप करते हैं और विभिन्न रूपों में इसका उपयोग भी करते हैं, है ना दोस्तों। अतः भूमि एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधन है, इसे नकारा नहीं जा सकता। दोस्तों, प्राकृतिक वनस्पति, वन्य जीवन, मानव जीवन, आर्थिक क्रियाएं, परिवहन, संचार व्यवस्थाएं, ये सब कुछ जो भी हम करते हैं सुबह उठने से लेकर रात को सोने तक के, और इवन रात को सोना भी, हम सब भूमि पर ही कर रहे हैं, ये सब भूमि पर आधारित है। लेकिन दोस्तों, भूमि एक सीमित संसाधन है, हमें ये बात का ज्ञान होना चाहिए। इसीलिए उपलब्ध भूमि का विभिन्न उद्देश्यों के लिए उपयोग सावधानी और योजनाबद्ध तरीके से ही होना चाहिए। ठीक है, मुझे लगता है आप मेरी बात से सहमत भी होंगे। दोस्तों, भारत में भूमि पर विभिन्न प्रकार की अलग-अलग प्रकार की भू आकृतियाँ, जैसे कि पर्वत हो गए, पठार हो गए, मैदान और द्वीप हो गए, ये सभी पाए जाते हैं। यह तो हम भी जानते हैं। लगभग 43% भूक्षेत्र मैदान है, ये आप याद रखिएगा। भारत में कितने प्रतिशत क्षेत्र मैदान है? 43% भूक्षेत्र, जो कृषि और उद्योग के विकास के लिए बहुत ही सुविधाजनक है। दोस्तों, पर्वत पूरे भूक्षेत्र के 30% भाग पर विस्तृत है। वे कुछ बारहमासी नदियों के प्रवाह को सुनिश्चित भी करते हैं, याद रखिएगा आप, है ना। पर्यटन विकास के लिए अनुकूल परिस्थितियां प्रदान करता है और पारिस्थितिकी के लिए महत्वपूर्ण भी है। दोस्तों, देश के क्षेत्रफल का लगभग 27% हिस्सा पठारी क्षेत्र है। इस क्षेत्र में खनिज है, जीवाश्म ईंधन और वनों के अपार संचय, वनों का जो है उसका कोष है। यहाँ पर एक पाई चार्ट के माध्यम से भी इसे दिखाया गया है, है ना। 30% आपके पर्वत हो गए, 27% आपका पठार हो गया और 43% मैदान हो गया। मुझे उम्मीद है आपको बात समझ में आ गई होगी। ठीक है, मुख्य भू आकृतियों के अंतर्गत क्षेत्र। अब इस चित्र को ध्यान से देखिए। सामान्य भू उपयोग संवर्ग 1960-61 ये है और 2014-15 ये है। अब इसमें आप देखिए क्या अंतर आया है। अगर दोस्तों हम बात करें वनों की तो 1960 से 61 में ये अट्ठारह दशमलव एक एक प्रतिशत हिस्से में थे, लेकिन 2014-15 की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि यह 23.3% पर है। बंजर और कृषि के अयोग्य भूमि की अगर हम बात करें तो ये आ, मतलब 1960-61 में अट्ठारह दशमलव एक एक प्रतिशत थी और वर्तमान में पाँच दशमलव पाँच प्रतिशत के आसपास है। ठीक है, गैर कृषि परियोजना प्रयोजनों के अंतर्गत क्षेत्र की बात करें जिनमें कृषि नहीं होती तो ये चार दशमलव नौ पाँच प्रतिशत थे साठ इकसठ में और दो हज़ार चौदह पंद्रह में आठ दशमलव सात प्रतिशत हो गए हैं।
ठीक है, इसके बाद में अगर हम बात करें स्थायी चारागाहों की, है ना, ये आप देख रहे हैं तो ये चार दशमलव सात एक प्रतिशत थे और वर्तमान में तीन दशमलव तीन प्रतिशत हैं। डेढ़ प्रतिशत इस समय क्या था? विविध वृक्षों, वृक्ष फसलों और उपवनों के अंतर्गत क्षेत्र, जो वर्तमान में केवल एक प्रतिशत बचा हुआ है। इसके अतिरिक्त दोस्तों छः दशमलव दो तीन प्रतिशत खेती करने के लिए जो बंजर भूमि थी, मतलब यहाँ की तो जा सकती थी लेकिन भूमि बंजर है वो थी, और वर्तमान में ये छः दशमलव दो तीन से घट के चार दशमलव शून्य प्रतिशत बची है। इसके अलावा दोस्तों परती भूमि और वर्तमान परती, ये जो है आप देख सकते हैं कि तीन दशमलव पाँच शून्य और तीन दशमलव सात तीन है और वर्तमान में तीन दशमलव छः और चार दशमलव नौ प्रतिशत के आसपास है। और एक बड़ा हिस्सा शुद्ध निवल बोया गया क्षेत्र जो है वो छियालीस दशमलव दो छः प्रतिशत उस समय था और वर्तमान में पैंतालीस दशमलव पाँच प्रतिशत है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये पूरा अंतर स्पष्ट रूप से समझ में आ गया है, कहाँ पे बढ़ोतरी हुई है और कहाँ पे चीज़ें घट गई हैं। ये जो चित्र अभी हमने देखे दोस्तों, ये Directorate of Economics and Statistics Ministry of Agriculture 2017 से लिए गए हैं। फिलहाल अब हम बात करते हैं भू उपयोग की, क्योंकि हमने अभी संसाधन संरक्षण को भी जान लिया। ठीक है, अब भू उपयोग की बात करेंगे दोस्तों। भू संसाधनों का जो उपयोग है वो निम्नलिखित उद्देश्यों से किया जाता है, है ना। जैसे कि वन हो गए, इसके लिए उपयोग किया जाएगा। कृषि के लिए अनुपलब्ध भूमि, याद रखिएगा, बंजर और कृषि के लिए अयोग्य भूमि और गैर कृषि परियोजनाओं में लगाई गई भूमि, जैसे इमारतें हो गई, सड़क हो गए, उद्योग हो गए आदि। तीसरा है परती भूमि, है ना, और इसके अतिरिक्त अन्य कृषि अयोग्य भूमि जो कृषि के योग्य नहीं है, तो उसका उपयोग किस तरह से किया जाता है या भू उपयोग के उद्देश्य में किस तरह से ये सम्मिलित है, आप देखेंगे। पहला है स्थायी चारागाहें तथा अन्य गोचर भूमि। दूसरा है विविध वृक्षों, वृक्ष फसलों तथा उपवनों के अधीन भूमि जो शुद्ध बोए गए क्षेत्र में शामिल नहीं है। इसके बाद है कृषि योग्य बंजर भूमि जहां पाँच से अधिक वर्षों से खेती न की गई हो। और फिर इसके बाद है दोस्तों परती भूमि, वर्तमान परती यानी जहां एक कृषि वर्ष या उससे कम समय में खेती न की गई हो उसे कहा जाता है। फिर है वर्तमान परती भूमि के अतिरिक्त अन्य परती भूमि या पुरातन परती जहां एक से पाँच कृषि वर्ष से खेती न की गई हो। फिर है दोस्तों शुद्ध निवल बोया गया क्षेत्र, एक कृषि वर्ष में एक बार से अधिक बोए गए क्षेत्र को शुद्ध बोए गए क्षेत्र में जोड़ दिया जाए तो वह सकल कृषि क्षेत्र कहलाता है। मुझे उम्मीद है आप इस बात से सहमत हैं, संतुष्ट भी हैं और आपको समझ में भी आई है। अब हम समझते हैं दोस्तों भारत में भू उपयोग का प्रारूप क्या है, ठीक है ना।
दोस्तों, भूमि का उपयोग इसको निर्धारित करने वाले जितने भी तत्व हैं ना, उनमें कुछ भौतिक कारक भी हैं। जैसे कि अगर हम बात करें तो भूमि की आकृति किस प्रकार की है, है ना, चौकोर है, गोल है, है ना, इस टाइप से, या पठार है उसमें, या समतल है, मैदानी क्षेत्र है, जलवायु हो गई, उसके बाद उसके बाद मृदा के अलग-अलग प्रकार हो गए, है ना, काली मृदा हो गई, जलोढ़ मिट्टी हो गई, बालू मिट्टी हो गई, ये सब हमने पढ़े हुए हैं। तथा मानवीय कारक जैसे जनसंख्या का घनत्व हो गया, प्रौद्योगिकी क्षमता हो गई, है ना, और संस्कृति और परंपराएं तो शामिल इसमें है ही। ठीक, तो ये क्या है, भूमि के उपयोग को निर्धारित करने वाले तत्व हैं। ठीक है, अब जैसे भारत का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल 32.8 लाख वर्ग किलोमीटर है, लेकिन दोस्तों इसके 93% भाग के ही भू मतलब जो भू उपयोग के आंकड़े उपलब्ध हैं, क्योंकि जो पूर्वोत्तर प्रांतों में असम को छोड़कर अन्य प्रांतों के सूचित क्षेत्र के बारे में जानकारी उपलब्ध है जो है वो नहीं है, है ना। और इसके अलावा दोस्तों जम्मू और कश्मीर में पाकिस्तान और चीन अधिकृत क्षेत्रों की क्षेत्रों के भूमि का उपयोग सर्वेक्षण भी अभी नहीं हुआ है। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि जानकारी आपको समझ में आ रही है। अब हम आगे बढ़ते हैं। स्थायी चारागाहों के अंतर्गत भी भूमि कम हो गई है। पशुधन की दोस्तों इतनी बड़ी संख्या के लिए चारा उपलब्ध कराने में हम कैसे समर्थ हो सकते हैं, ये प्रश्न हमारे सामने है और इसके क्या परिणाम होंगे ये भी। दोस्तों वर्तमान परती भूमि जिसके विषय में अभी हमने ऊपर पढ़ा था, चित्र में भी देखा था, इसके अतिरिक्त अन्य परती भूमि अनुपजाऊ है और इन पर फसलें उगाने के लिए जो कृषि में लागत आती है ना दोस्तों, वो बहुत ज़्यादा है, बहुत अधिक है, ये आप समझिएगा। और इसीलिए दोस्तों मैं आपको बता दूं कि भूमि में ना दो से तीन साल में इनको एक या दो बार जो है बोया जाना चाहिए या बोया जाता है। और यदि इसे शुद्ध बोए गए क्षेत्र में शामिल कर लिया जाता है तब भी भारत का जो कुल सूचित क्षेत्र है इसके लगभग चौपन प्रतिशत हिस्से पर ही खेती हो सकती है। याद रखिएगा ये अधिकतम आंकड़ा है। शुद्ध बोए गए क्षेत्र का प्रतिशत भी दोस्तों विभिन्न राज्यों में अलग-अलग पाया जाता है और आप इससे सहमत भी हैं, ऐसा होना भी चाहिए, होता भी है। पंजाब और हरियाणा में 80% भूमि पर खेती होती है, याद रखिएगा दोस्तों। लेकिन अगर बात करें अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम और अंडमान निकोबार द्वीप समूह की, तो यहाँ पे 10% से भी कम क्षेत्र बोया जाता है, ठीक है ना। पंजाब हरियाणा में कितनी हो रही है, 80% भूमि पर, और इन सब में कितनी हो रही है, 10% से भी कम क्षेत्र बोया जाता है, ठीक है दोस्तों। इन राज्यों में शुद्ध बोए गए क्षेत्र का जो अनुपात है वो अभी हमने समझा और उसके लिए उत्तरदायी कारण जो है उसको भी हम आगे समझेंगे। दोस्तों हमारे देश में राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ बावन, नाइनटीन फिफ्टी टू द्वारा निर्धारित वनों के अंतर्गत 33% भौगोलिक क्षेत्र जो हैं वो वांछित है।
इसकी अगर हम तुलना की बात करें दोस्तों तो इसकी तुलना में वन के अंतर्गत क्षेत्र जो है वो काफ़ी कम है, है ना, यानी वन के अंतर्गत आने वाले। अब वन नीति द्वारा निर्धारित ये जो सीमा है ये पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रखने के लिए बहुत ही आवश्यक है। वन क्षेत्रों के आसपास रहने वाले लाखों लोग हैं दोस्तों जिनकी आजीविका इसी पर निर्भर करती है, इसी से वो अपना जीवन यापन करते हैं। भू उपयोग का एक भाग बंजर भूमि और दूसरा जो है वो गैर कृषि परियोजनों में, परियोजनों में मेरा मतलब प्रयोजनों में लगाई गई भूमि कहलाता है। बंजर भूमि में पहाड़ी चट्टानें, सूखी और मरुस्थलीय भूमि शामिल है। दोस्तों, गैर कृषि प्रयोजनों में यानी जहाँ पर कृषि नहीं की जाती, इसमें लगाई गई भूमि में क्या-क्या है आप देखेंगे। यहाँ पर बस्तियाँ, सड़कें, रेल लाइन, उद्योग, ये सब आते हैं। लंबे समय तक लगातार भूमि संरक्षण और प्रबंधन की अवहेलना करने और लगातार भू उपयोग के कारण दोस्तों भू संसाधनों का निम्नीकरण हो रहा है। धीरे धीरे भू संसाधन निम्न स्तर पर आते जा रहे हैं, भूमि की उर्वरता समाप्त होती चली जा रही है आदि। और दोस्तों इसके कारण समाज और पर्यावरण पर गंभीर आपदा आ सकती है। अब भू निम्नीकरण और इसके संरक्षण के कुछ उपायों पर भी चर्चा कर लेते हैं। दोस्तों, हम जानते हैं कि भूमि एक संसाधन है और एक ऐसा संसाधन है जिसका उपयोग हमारे पूर्वज सदियों से करते आए हैं तथा जो भावी पीढ़ी है वे भी इसी भूमि का उपयोग करेगी। दोस्तों, हम भोजन, मकान या फिर कपड़े की अपनी जो मूलभूत आवश्यकताएं हैं इसका पंचानवे प्रतिशत भाग भूमि से ही प्राप्त करते हैं। दोस्तों, हम यह भी जानते हैं कि मानव कार्यकलापों के कारण न केवल भूमि का निम्नीकरण हो रहा है बल्कि भूमि को नुकसान पहुंचाने वाली जो प्राकृतिक ताकतें हैं उनको भी बल मिलता चला गया है। दोस्तों, हमारे लिए जानना बेहद ज़रूरी है कि इस समय भारत में लगभग तेरह करोड़ हेक्टेयर भूमि निम्नीकृत है, समझ रहे हैं आप, और इसमें से लगभग अट्ठाईस प्रतिशत भूमि निम्नीकृत वनों के अंतर्गत है, जबकि छप्पन प्रतिशत क्षेत्र जल अपरदित है और शेष क्षेत्र लवणीय है और क्षारीय है। मुझे उम्मीद है ये आंकड़ों को आप यूं ही अपने सामने से नहीं जाने दे रहे हैं और स्मरण रखने का प्रयास कर रहे हैं। दोस्तों, आंकड़ों को याद करना, स्थानों के नाम को याद करना या समय को याद रखना सिर्फ यहीं तक सीमित नहीं है कि आप इसे लंबे समय तक याद रख पाए बिना भूले। कई बार ऐसा होता है कि कुछ चीज़ें हमें हमेशा के लिए याद नहीं भी हो पाती हैं, लेकिन वो कहते हैं ना कि याद दिलाने पर याद आ जानी चाहिए। तो अगर एम सी क्यूज़ के रूप में भी प्रश्न आ गए बहुविकल्पीय प्रश्नों के तौर पर, तब भी हमें विकल्पों को देखकर याद सही उत्तर आ जाना चाहिए। तो कम से कम इतना तो रिवीजन हमें करना ही पड़ेगा, ठीक है।
दोस्तों, कुछ मानव क्रियाओं जैसे कि वनोन्मूलन वनोन्मूलन, अति पशुचारण, खनन, इनने भी भूमि के निम्नीकरण में मुख्य भूमिका निभाई है। दोस्तों, खनन के उपरांत खदानों और वाले स्थानों को गहरी खाइयों और मलबे के साथ खुला छोड़ दिया जाता है। खनन के कारण दोस्तों झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और उड़ीसा जैसे राज्यों में वनोन्मूलन भूमि निम्नीकरण का कारण ये बना है। यहीं पर दोस्तों आगे नाम दिया हुआ है गुजरात गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में कि यहाँ पर अति पशुचारण भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण बन गया है। पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश जैसे कुछ राज्य हैं जहाँ पर अधिक सिंचाई करने से भूमि का निम्नीकरण हो रहा है। दोस्तों, अति सिंचन सिंचन से उत्पन्न जलाक्रांतता भी भूमि निम्नीकरण के लिए उत्तरदायी होती है, जिससे मृदा में लवणीयता और क्षारीयता बढ़ जाती है। खनिज प्रक्रियाएं जैसे सीमेंट उद्योग में चूना पत्थर को पीसना और मृदा बर्तन में उद्योग में चूने, खड़िया मृदा और सेलखड़ी के प्रयोग से बहुत अधिक मात्रा में वायुमंडल में धूल विसर्जित होती है। जब इसकी परत भूमि पर जम जाती है तो मृदा की जल सोखने की प्रक्रिया जो है वो रुक जाती है, बाधित होती है, अवरुद्ध हो जाती है। ठीक है दोस्तों, अगर हम बात करें ना पिछले कुछ वर्षों की, तो पिछले कुछ वर्षों से देश के अलग-अलग भागों में औद्योगिक जल निकास से बाहर आने वाला अपशिष्ट पदार्थ भूमि और जल प्रदूषण का मुख्य स्रोत बना हुआ है। दोस्तों, भूमि निम्नीकरण की जो समस्याएं हैं जिनकी अभी हम बात कर रहे थे पूरे अध्याय में, इसको सुलझाने के लिए कई तरीके हैं। वनों वनारोपण है ना, अधिक से अधिक जंगलों को मतलब तैयार किया जाए, चारागाहों का उचित प्रबंधन किया जाए, कुछ हद तक हम इसमें मदद ये कर सकते हैं। दोस्तों, पेड़ों की रक्षक मेखला जिसे शेल्टर बेल्ट कहा जाता है, पशुचारण नियंत्रण और रेतीले टीलों को कांटेदार झाड़ियाँ लगाकर स्थिर बनाने की प्रक्रिया से भी भूमि कटाव की जो रोकथाम है और शुष्क क्षेत्रों में ये की जा सकती है, है ना। दोस्तों, कुछ पैराग्राफ में बहुत ही सरल भाषा का उपयोग किया है, इसलिए मैं वहाँ पर उन्हें शब्दशः पढ़ रहा हूँ ताकि वो आपको समझ में आसानी से आ रहे हैं, ये सोचकर, है ना, आ जाएंगे। दोस्तों, बंजर भूमि के उचित प्रबंधन यानी मैनेजमेंट, खनन नियंत्रण और औद्योगिक जल को परिष्करण के पश्चात विसर्जित करके जल और भूमि प्रदूषण को कम किया जा सकता है। आपने पढ़ा होगा कि प्रदूषण से प्रदूषण को रोकने के जो उपाय हैं उनमें हमने ये सब चीज़ें पढ़ी थी। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों मृदा संसाधन की। मिट्टी अथवा मृदा दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण नवीकरण योग्य प्राकृतिक संसाधन है, इस बात को झुठलाया नहीं जा सकता है।
यह पौधों के विकास का माध्यम भी है, जो पृथ्वी पर विभिन्न प्रकार के जीवों का पोषण भी करती है, है ना। दोस्तों, हम ये भी जानते हैं कि मृदा एक जीवंत तंत्र है। कुछ सेंटीमीटर गहरी मृदा अगर जब बनती है दोस्तों, तो इसके बनने में जो है लाखों वर्ष लग जाते हैं। इस चित्र को आप ध्यान से देखिए दोस्तों, ये अपक्षत रही आधारी चट्टाने हैं, पेरेंट रॉक अंग्रेजी में कहा जाता है। ये अधस्तरीय अपक्षयित आधारी चट्टाने हैं, ये उपमृदा अपक्षयित चट्टाने जिसमें बालू, गाद आदि चीज़ें मिली हैं, और ये ऊपरी संस्तर की मृदा है, है ना। ये आप देखकर समझ सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों, कुछ सेंटीमीटर की मृदा बनने में लाखों वर्ष लग जाते हैं और मृदा बनने की जो प्रक्रिया है इसमें उच्चावच, जनक शैल अथवा संस्तर शैल, जलवायु, वनस्पति और अन्य जैव पदार्थ समय मुख्य कारक होते हैं, ठीक है ना। इन सब की वजह से मृदा का निर्माण होता है। दोस्तों, प्रकृति के अनेकों तत्व ऐसे हैं जैसे तापमान परिवर्तन, बहते जल की प्रक्रिया, पवन, हिमनदी, अपघटन क्रियाएं आदि, ये जितनी भी है ना, ये सभी की सभी मृदा, मृदा बनने की प्रक्रिया में अपना योगदान देती है। दोस्तों, मृदा यानी मिट्टी में होने वाले रासायनिक और जैविक परिवर्तन भी बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। मृदा जैव, ह्यूमस और अजैव दोनों प्रकार के पदार्थों से बनती है। दोस्तों, मृदा बनने की प्रक्रिया को निर्धारित करने वाले तत्व उनके रंग, गहराई, गठन, आयु, रासायनिक और भौतिक गुण के आधार पर भारत की मृदाओं के अलग-अलग प्रकार हैं। फिलहाल हम उनके प्रकार, प्रकारों पर चर्चा करने वाले हैं और ये बहुत महत्वपूर्ण है पारीक्षिक दृष्टिकोण से, आप याद रखिएगा। मृदाओं का वर्गीकरण। दोस्तों, भारत में अनेक प्रकार के उच्चावच, भू आकृतियाँ, जलवायु और वनस्पतियाँ पाई जाती हैं, यह हम जानते हैं, और इस कारण अनेक प्रकार की मृदाएं यहाँ पर विकसित हो गई हैं। जैसे सबसे पहले पढ़ेंगे जलोढ़ मृदा। दोस्तों, जलोढ़ मृदा से तात्पर्य उस मृदा से है जो विस्तृत रूप से फैली हुई है और देश की महत्वपूर्ण मृदा कहलाती है। वास्तव में दोस्तों, संपूर्ण उत्तरी मैदान जलोढ़ मृदा से ही बना हुआ है। उत्तरी मैदान की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है ना। आप जानते हैं कि ये उत्तर होता है, ये दक्षिण होता है, ये पूर्व होता है और ये पश्चिम होता है, और ये ऐसा कुछ हमारा भारत का नक्शा होता है, ठीक है ना। तो आपको ये जानकारी समझ में आ रही है। और यह मृदाएं दोस्तों हिमालय की तीन महत्वपूर्ण नदी तंत्रों सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र द्वारा लगाए गए निक्षेपों से बनी हुई है, है ना। और एक सकरे गलियारे के द्वारा ये मृदाएं राजस्थान और गुजरात तक के फैली हुई है। दोस्तों, पूर्वी तटीय मैदान विशेषकर महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी नदियों के डेल्टे भी जलोढ़ मृदा से ही बने हैं। ये चित्र जो आप देख रहे हैं इस समय, ये जलोढ़ मृदा का चित्र है, ठीक है।
दोस्तों, जलोढ़ मृदा में रेत, सिल्ट, मृत्तिका के विभिन्न अनुपात पाए जाते हैं। जैसे हम नदी के मुहाने से घाटी में ऊपर की ओर जाते हैं, मृदा के कणों का आकार बढ़ता हुआ हमें प्रतीत होता है, बढ़ता चला जाता है। दोस्तों, नदी घाटी के ऊपरी भाग में जैसे ढाल भंग के समीप मोटे कण वाली मृदाएं पाई जाती हैं। ऐसी मृदाएं पर्वतों की तलहटी पर बने मैदानों जैसे कि द्वार, जो क्षेत्र और तराई में आमतौर पर पाई जाती हैं। दोस्तों, हाँ, यहाँ पर हमें यह बताया है कि कणों के आकार जो होते हैं ना, या घटकों के अलावा मृदाओं की पहचान उनकी आयु से भी होती है। आयु के आधार पर जलोढ़ मृदाएं दो प्रकार की है। एक है दोस्तों पुराना जलो पुराना जलोढ़ जिसे बांगर कहा जाता है, और एक है नया जलोढ़ जिसे खादर कहा जाता है। जो बांगर मृदा है यानी पुराना जलोढ़ है, इसमें कंकर ग्रंथियों की मात्रा ज़्यादा होती है, और जो खादर मृदा है इसमें बांगर मृदा की तुलना में ज़्यादा महीन कण पाए जाते हैं यानी बारीक कण पाए जाते हैं। दोस्तों, जलोढ़ मृदाएं बहुत ही उपजाऊ होती हैं। अधिकतर जलोढ़ मृदाएं पोटाश, फास्फोरस और चूना युक्त होती हैं। इनमें ये सब चीज़ें मिली हुई होती हैं जो इनको गन्ने, चावल, गेहूं और अन्य अनाजों और दलहन फसलों की खेती के लिए उपयुक्त बनाती हैं। दोस्तों, अधिक उपजाऊपन के कारण जलोढ़ मृदा वाले जितने भी क्षेत्र हैं जिनकी हम चर्चा कर रहे हैं, इनमें गहन कृषि की जाती है और यहाँ जनसंख्या घनत्व भी इसी वजह से अधिक है। दोस्तों, सूखे क्षेत्रों की मृदाएं मृदाएं जो हैं वो अधिक क्षारीय होती हैं और इन मृदाओं का सही उपचार और सिंचाई करके इनकी पैदावार बढ़ाई भी जा सकती है। अब बात करेंगे दोस्तों काली मिट्टी यानी काली मृदा की। तो दोस्तों, इन मृदाओं का रंग काला है और इन्हें रेगर मृदाएं भी कहा जाता है। काली मृदा दोस्तों कपास की खेती के लिए उचित समझी जाती है और काली कपास मृदा के नाम से भी जाना जाता है। यह माना जाता है कि जलवायु और जनक शैलों ने काली मृदा के बनने में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। दोस्तों, इस प्रकार की मृदाएं दक्कन पठार यानी बेसाल्ट क्षेत्र के उत्तर पश्चिमी भागों में पाई जाती है और दोस्तों लावाजनक शैलों से ये जो है बनी है। ये मृदाएं दोस्तों कहाँ पाई जाती है? काली मृदा की बात कर रहा हूँ। महाराष्ट्र, सौराष्ट्र, मालवा, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के पठार पर पाई जाती है और दक्षिण पूर्वी दिशा में गोदावरी और कृष्णा नदियों की घाटियों तक फैली है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि काली मृदा यानी काली मिट्टी बहुत महीन कणों यानी कि बहुत बारीक कणों से, मृत्तिका से बनी है। इसकी नमी धारण करने की क्षमता बहुत अधिक होती है और इसके अलावा ये मृदाएं कैल्शियम कार्बोनेट, मैग्नीशियम, पोटाश और चूने जैसे पौष्टिक तत्वों से परिपूर्ण होती है। लेकिन दोस्तों, इनमें फास्फोरस की मात्रा कम होती है। गर्म और शुष्क मौसम में इन मृदाओं में गहरी दरारें पड़ जाती हैं, जिससे इनमें अच्छी तरह वायु मिश्रण हो जाता है। गीली होने पर ये मिट्टी चिपचिपी हो जाती है और इनको जोतना मुश्किल होता है। इसीलिए इसकी जुताई मानसून प्रारंभ होने की पहली बौछार से ही शुरू कर दी जाती है। कितनी सारी जानकारियाँ हमें किसी एक अध्याय में, किसी एक पुस्तक में, किसी एक विषय में जानने को मिलती है। कभी-कभी मुझे महसूस होता है कि हम कितने सौभाग्यशाली हैं जो हमें इतनी सारी जानकारियाँ प्राप्त हो रही है, पढ़ने का अवसर प्राप्त हुआ है ना। ठीक है, ये मेरे विचार हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, लाल और पीली मृदा के बारे में अब हम पढ़ेंगे। लाल मृदा दक्कन पठार के पूर्वी और दक्षिणी हिस्सों में रवेदार आग्नेय चट्टानों पर कम वर्षा वाले भागों में विकसित हुई है। दोस्तों, ये आग्नेय चट्टानें क्या हैं, ये हमने बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है पिछली कक्षाओं में, है ना। दोस्तों, लाल और पीली मृदाएं ओडिशा, छत्तीसगढ़, मध्य गंगा मैदान के दक्षिणी छोर पर और पश्चिमी घाट में पहाड़ी पद पर पाई जाती है, है ना। ये हमें जानकारी दी गई है कि कहाँ पर ये पाई जाती है। इन मृदाओं का ला, लाल रंग रवेदार आग्नेय और रूपांतरित चट्टानों में लोह धातु के प्रसार के कारण होता है। दोस्तों, इनका पीला रंग इनमें जल योजन के कारण होता है। कहाँ पाई जाती है? मैंने बताया था उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और मध्य गंगा मैदान के दक्षिणी छोर पर, ठीक है ना। और अगर पश्चिमी घाट में बात करें तो पहाड़ी पथ पर पाई जाती है। दोस्तों, इसके बाद है लेटेराइट मिट्टी यानी लेटेराइट मृदा। ये क्या है, इसे समझिए। ये जो शब्द है लेटेराइट, ये ग्रीक भाषा के शब्द लेटर से आया है। लेटर का अर्थ होगा होता है दोस्तों ईंट, है ना। ईंट से आप परिचित हैं। दोस्तों, लेटेराइट मृदा का निर्माण उष्णकटिबंधीय तथा उपोष्ण कटिबंधीय जलवायु क्षेत्रों में आर्द्र तथा शुष्क ऋतुओं के एक के बाद एक आने के कारण होता है। आप समझिए कि यह भारी वर्षा से अत्यधिक लीचिंग का परिणाम है, यानी निक्षालन का। लेटेराइट मृदा की अगर हम बात करें दोस्तों तो ये बहुत ही गहरी और अम्लीय होती है। आपने पीएच स्केल के बारे में विज्ञान में पढ़ा होगा, है ना, जिसमें जो है चौदह तक पैमाना दिया रहता है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, बीच में सात रहता है। जल का पीएच मान सात होता है, ये आप जानते हैं, और छः से कम है इसलिए इसको अम्लीय कहा जा रहा है। इधर जो है अम्लीय भाग होता है और इस तरफ क्षारीय भाग होता है। खैर, फिलहाल हम विज्ञान पे कभी और डिस्कस करेंगे, फिलहाल सामाजिक विज्ञान पे रहते हैं। तो गहरी और अम्लीय होती है दोस्तों, इसमें सामान्य रूप से इसीलिए पौधों के पोषक तत्वों की कमी होती है। यह अधिकतर दक्षिणी राज्यों, महाराष्ट्र के पश्चिमी घाट क्षेत्रों, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल के कुछ भागों तथा उत्तर पूर्वी प्रदेशों में पाई जाती है, जहाँ पर इस मिट्टी में पर्णपाती और सदाबहार वन मिलेंगे आपको। वहाँ इसमें ह्यूमस पर्याप्त रूप में पाया जाता है। लेकिन दोस्तों याद रखिएगा कि विरल वनस्पति और अर्धशुष्क की मात्रा धीरे-धीरे इसमें बढ़ती चली जाती है, है ना। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, पर्यावरण में इसमें ह्यूमस की मात्रा कम पाई जाती है। ये है लेटेराइट मिट्टी जिसकी मैं बात कर रहा था, और स्थल रूपों पर उनकी स्थिति के अनुसार उनमें अपरदन तथा भूमि निम्नीकरण की संभावना होती है। दोस्तों, मृदा संरक्षण, जिससे आप भलीभांति परिचित हैं कि उचित तकनीक अपना कर इन मृदाओं पर कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु में चाय और कॉफ़ी उगाई जाती है। तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और केरल की जो लाल लेटेराइट मृदाएं हैं, मिट्टी है, ये काजू की फसल के लिए दोस्तों जो है अधिक उपयुक्त मानी गई हैं। ठीक है, बात करते हैं मरुस्थली मृदा की। दोस्तों मरुस्थली मृदाओं का रंग लाल और भूरा होता है। ये मृदाएं आमतौर पर रेतीली और लवणीय होती हैं। ठीक है ना। कुछ क्षेत्रों में इनमें नमक की मात्रा इतनी अधिक है कि झीलों से जल वाष्पीकृत करके खाने का नमक भी बनाया जाता है। मुझे उम्मीद है ये जानकारी आप समझ पा रहे हैं, है ना। बहुत ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। शुष्क जलवायु और उच्च तापमान के कारण जल वाष्पन दर इसमें अधिक है और मृदाओं में ह्यूमस और नमी की मात्रा कम होती है। दोस्तों मृदा की सतह के नीचे कैल्शियम की मात्रा बढ़ती चली जाती है और नीचे की परतों में चूने के कंकर की सतह पाई जाती है। इसके कारण दोस्तों मृदा में यानी मिट्टी में जल अंतःस्यंदन यानी इनफिल्ट्रेशन अवरुद्ध हो जाता है। आप समझ रहे हैं ना कि मैं कह रहा हूँ कि जो नीचे की परतें हैं उनमें चूने के कंकर की सतह पाई गई और इसी की वजह से क्या होगा कि जो जल है इस मिट्टी में वो अवरुद्ध हो जाता है। समझ रहे हैं आप। इस मृदा को सही तरीके से सिंचित करके कृषि करने के योग्य बनाया जा सकता है, जैसा कि पश्चिमी राजस्थान में वर्तमान में हो रहा है। ठीक है, अब वन मृदा की बात करेंगे। दोस्तों ये मृदाएं आमतौर पर पहाड़ी और पर्वतीय क्षेत्रों में पाई जाती है, ये जहाँ पर पर्याप्त वर्षा वन उपलब्ध है। इन मृदाओं के गठन में पर्वतीय पर्यावरण के अनुसार बदलाव आता है। नदी घाटियों में ये मृदाएं दोमट और सिल्टदार होती हैं, लेकिन ऊपरी ढालों पर इनका गठन मोटे कणों का होता है। हिमालय के हिमाच्छादित क्षेत्रों में इन मृदाओं का बहुत अपरदन होता है दोस्तों, और ये अधिसिलिक यानी एसिडिक तथा ह्यूमस रहित होती हैं, इनमें नहीं होता एसिड। और नदी घाटियों के निचले क्षेत्रों की अगर हम बात करें दोस्तों तो विशेषकर नदी सोपानों, जलोढ़ पंखों आदि में ये मृदाएं उपजाऊ होती है। ये हम वन मृदा की बात कर रहे थे। अब हम बात करते हैं मृदा अपरदन और उसके संरक्षण पर। दोस्तों मृदा के कटाव और उसके बहाव की प्रक्रिया को मृदा अपरदन कहा जाता है। आपने सुना होगा ये पहले भी, मृदा का कटाव क्या होता है, मिट्टी का कटाव, है ना, इसी को तो क्या कहा जाता है, अपरदन कहा जाता है। और मृदा के बनने और अपरदन की क्रियाएं आमतौर पर दोनों साथ साथ ही चलती हैं और दोनों में संतुलन होता है, बैलेंस होता है दोस्तों। लेकिन मानवीय क्रियाएं जितनी भी है ना, जैसे वनोन्मूलन, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे काट लिए, मकान बनाना था, फर्नीचर बनाना था आदि, इन सब के लिए। अति पशुचारण हो गया, जान जानवरों ने ज़्यादा पशु, मतलब जो पशु है उन्होंने ज़्यादा चारण कर लिया जब भूमि पर, निर्माण और खनन किया गया, इससे कई बार ये संतुलन भंग हो गया है, हो जाता है। और प्राकृतिक तत्व जैसे कि पवन, हिम नदी, जल मृदा, ये सब अपरदन करते हैं। बहता जल मुक्तिका युक्त मृदाओं मुत्तिका युक्त मृदाओं को काटते हुए गहरी वाहिकाएं बनाता है दोस्तों, जिन्हें अवनलिकाएं कहते हैं। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि अवनलिकाएं क्या है तो आप कहेंगे कि बहता हुआ जल जो छोटे छोटे महीन कण होते हैं ना, उन्हें कहा जाता है मृत्तिका। उससे मिली हुई मृदाओं को काटते हुए गहरी वाहिकाएं बना देता है और उन्हें ही कहा जाता है अवनलिकाएं। दोस्तों, ऐसी भूमि जोतने योग्य नहीं रहती और इसे उत्खात भूमि यानी बैड लैंड कहते हैं। चंबल बेसिन की अगर बात करें तो ऐसी भूमि को खड्ड भूमि कहा जाता है। दोस्तों, कई बार जल विस्तृत क्षेत्र को ढके हुए ढाल के साथ नीचे की ओर बहता है, समझ रहे हैं आप, और ऐसी स्थिति में इस क्षेत्र की जो ऊपरी मृदा है घुलकर जल के साथ बह जाती है। इसे कहा जाता है चादर अपरदन यानी कि शीट इरोजन। ठीक है दोस्तों, पवन द्वारा मैदान अथवा ढालू क्षेत्र से मृदा को उड़ा ले जाने की प्रक्रिया को पवन अपरदन कहा जाता है। मिट्टी को अपने साथ उड़ाकर लेके चली गई। दोस्तों, कृषि के गलत तरीकों से, गलत तरह से खेती करने से भी मृदा का अपरदन होता है। गलत ढंग से हल चलाने, जैसे ढाल पर ऊपर से नीचे की ओर हल चलाने, वाहिकाएं बन जाती हैं, जिससे अंदर से बहता पानी आसानी से मृदा का कटाव करता है। दोस्तों, ढाल वाली भूमि पर समोच्च रेखाओं के समांतर हल चलाने से ढाल के साथ जल बहाव की गति घटती है। इसे कहा जाता है कॉन्टोर प्लगिंग यानी समोच्च जुताई। दोस्तों, ढाल वाली भूमि पर सोपान बनाए जा सकते हैं। सोपान कृषि अपरदन को नियंत्रित करते हैं। पश्चिमी और मध्य हिमालय में सोपान अथवा सीढ़ीदार कृषि काफ़ी विकसित है। मान लीजिए कि ये कोई ऐसा पहाड़ है तो उस पर इस इस तरह से कृषि की जाती है, समझ रहे हैं आप। दोस्तों, पश्चिमी और मध्य हिमालय में सोपान सीढ़ीदार कृषि विकसित है। अभी हमने देखा बड़े खेतों को पट्टियों में बांट दिया जाता है, फसलों के बीच में घास की पट्टियां उगा दी जाती हैं। ये पवनों द्वारा जनित बल को कमज़ोर करती है और इस तरीके को पट्टी कृषि यानी स्ट्रिप फार्मिंग भी कहते हैं। पेड़ों को कतारों में लगाकर रक्षक यानी शेल्टर बेल्ट मेखला बनाना भी पवनों की गति कम कर देता है। दोस्तों, इन रक्षक पट्टियों का पश्चिम भारत में रेत के टीलों के स्थायीकरण में बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान रहा है। भारत के पर्यावरण की दशा, ये जानकारी है, इसे ज़रूर पढ़ते हैं। दोस्तों, सूखा माजरी गांव का यहाँ पे जिक्र है और झाबुआ जिले ने यह कर दिखाया है कि भूमि निम्नीकरण प्रक्रिया को पलटा जा सकता है। सूखा माजरी, जो सुखो माजरी में क्या है कि वृक्ष घनत्व 1976 में 13 प्रति हेक्टेयर था, जो कि उन्नीस सौ बानवे में बढ़ करके बारह सौ बहत्तर प्रति हेक्टेयर हो गया। दोस्तों, पर्यावरण के पुनर्जनन से अधिक संसाधन उपलब्धता, कृषि और पशुपालन में सुधार के परिणाम स्वरूप आमदनी बढ़ती है और समाज में आर्थिक समृद्धि आती है। सूखा माजरी में उन्नीस से उन्नीस सौ चौरासी के बीच परिवारों की औसत वार्षिक आमदनी दस हज़ार से पंद्रह हज़ार रुपये थी। पर्यावरण की पुनर्स्थापना के लिए दोस्तों लोगों द्वारा इसका प्रबंधन आवश्यक है। मध्य प्रदेश सरकार ने लोगों को स्वयं फैसला लेने का अधिकार दिया है और वे प्रदेश की उनतीस लाख हेक्टेयर भूमि, भारत का लगभग एक प्रतिशत क्षेत्रफल को जल विभाजक प्रबंधन द्वारा हरा भरा बना रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि यह आपको समझ में आ रहा होगा। ठीक है दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि यह अध्याय आपको समझ में आया होगा अच्छी तरह से और यह वीडियो भी आपको पसंद आया होगा। अगर यह अध्याय आपको समझ में आया है और यह वीडियो आपको पसंद आया है और आपको लगता है कि इस वीडियो ने आपकी ज़रा सी भी मदद की है, इससे आपको थोड़ा भी कुछ पता चला है, ज्ञान मिला है, तो प्लीज़ आप इस वीडियो की लिंक को ज़रूर शेयर करें अपने दोस्तों, मित्रों, साथियों, सहपाठियों के साथ में। दोस्तों, जल्द ही मुलाकात होगी अगली जानकारी के साथ, अगले अध्याय के साथ, अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।